ठंडी ठंडी सावन के फुहा पिया आज खेड़ के खुले मत छोड़ो ठंडी ठंडी सावन के फुहा प्रतिवर्ष के तुल्ला में अपके बार ठंड के आज मसूस होने लगी है शाम को वो सुबह के समय तापमान का पारा घटने के कारण नागरिकों ने अपने उनी कपड़े बाहर निकालने प्रारम करती है बजार में भी अनेक प्रकार की नई नई डिजाइन के गर्म कपड़े सहीत वीविद फैशन के मफलर, स्वेटर आदी की खरीद है तुँ ग्राकों के भीड दुकानों में दिखाई दे रही है गर्म कपड़ों की खरीदारी के लिए सहर शहीत ग्रामिट क्षेतर से भी ग्राकों का आना जारी है अंबा देवी परिस्तर, राज कमल, शाम चोग, प्रबाद चोग, सहीत शहर के अनेक स्थानों पर उनी कपड़ों की हाट लगी है छोटे से लेके बुज़ूर्गों के लिए वीविट डिजाइन के स्वेटर, जैकेट्स, बाजार में उपलब दे जैंट्स, लेडिस स्वेटर, मफलर, स्कार्फ, स्वेट कोटी, कुर्ता पैटर्ण, सलवार सूट, जैकेट, टी शर्ट, जैट्स मार्ट्स, और फैंसी हेंड ग्लोज, सभी कुछ बादारों में उपलब देए एक जमाने में लाल इमली और रेमेंड के उन यही बजारों में उपलब देते फिर अनेक ब्राड आये और आये शहर में नेपाली तिबटी लोग उनी कपड़ों को लेकर सड़कों पर, ओटों पर अपनी दुकान सजाया उनमें प्रमुख था ताशी ये नेपाली था ताशी वो अपने संग कुछ नेपाली और भरपूर माल लेकर अमरावती आता और बढ़िया व्यवसाई कर जाता भूतकाल में टेलर पटेल, रसिक कैप्स, अनन्द कैप्स इनका वुलन मार्केट में बोल बाला था इन दिनों अवकाली बारिश ने भरपूर थंडी जगाई है स्वबाइक तोर पर वुलन मार्केट गरमाया है समाचार संकलन, अशोग भाई, जूश तंडी तंडी सावन के फुहाँ पिया आज केड़ के खुले मत छोड़ो आवे जोके से वगले बाया पिया आज बाते जली मत छोड़ो थंडी थंडी सावन के फुहाँ